CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो टॉपिक वीडियोस में आज का हमारा टॉपिक है sectors of Indian economy. तो Indian Economy में जो सेक्टर है वो तीन हिस्सों में डिवाइडेड है, जिनमें से पहला आपका प्राइमरी हो गया, दूसरा सेकेंडरी, तीसरा टर्शरी। अब एक एक करके हम तीनों को देखते हैं। प्राइमरी में क्या आता है, जितने भी नेचुरल प्रोडक्ट होते हैं वो हम Primary Sector में रखते हैं, यानी जहां पर नेचर हमको कोई चीज देती है तो उसको हम किसमें रखते हैं, Primary Sector के अंदर। जैसा आपका एग्रीकल्चर हो गया, खेती में जो भी सामान मिलता है, गेहूं, चावल, आटा, दाल, ये सब हमको नेचर प्रोवाइड करती है, यानी इसमें हम कुछ खुद से नहीं बनाते बल्कि नेचर सारा काम करके हमको देती है। दूसरा फॉरेस्ट्री हो गया, फॉरेस्ट से हम क्या करते हैं, लकड़ियां काटते हैं, पेड़ को काटते हैं और भी दूसरी चीजें लेते हैं, तो वहां जो सामान होता है वो हमको नेचुरल प्रोडक्ट होता है, नेचर हमको बनाकर देती है। डेयरी हो गया, जो मिल्क हमको मिलता है वो एक नेचुरल प्रोडक्ट है, हम खुद से दूध बनाते नहीं है, दूध हमको नेचर देती है। फिशिंग हो गया, मछली का पकड़ना, तो मछली जो हमको मिलती है वो नेचर ने बनाई हुई होती है, इसीलिए मछली जो है या फिश एक नेचुरल प्रोडक्ट है, तो ये भी प्राइमरी के अंदर आएगा। माइनिंग हो गया, हम खुदाई करते हैं और उसमें से जो मेटल है, कोयला है, ये सब जो निकालते हैं, ये भी हमारे Primary Sector के अंदर आएगा। यानी इन काम को करने वाले लोग कहलाएंगे कि ये Primary Sector के लोग हैं और इन सारे काम को हम कहेंगे कि ये Primary Sector का काम है। यानी खेती करना, डेयरी का काम करना, फिशिंग करना, फॉरेस्ट्री करना, हम कहेंगे ये Primary Sector का काम है। अब चूंकि Primary Sector के अंदर सबसे ज़्यादा जो काम होता है वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड होता है, इसीलिए इस Primary Sector को हम एग्रीकल्चर एंड रिलेटेड सेक्टर भी कहते हैं। अब Secondary Sector की हम बात कर लेते हैं। इसमें क्या होता है, natural products are change into other forms through ways of manufacturing. इसमें क्या करते हैं, जो भी नेचुरल सामान हमको मिलता है, नेचर से बना बनाकर हमको जो सामान मिलता है उसको हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। इंडस्ट्री, फैक्ट्री वगैरह के अंदर हम खुद से उसमें कुछ बदलाव करके एक दूसरा प्रोडक्ट बना देते हैं। जैसे आपका ये कॉटन है, ये कॉटन का उगाना Primary Sector के अंदर आएगा। इस तरह से पेड़ पे कॉटन निकलेगा, उससे हमने कपड़ा बना दिया, ठीक है, पहले कॉटन से धागा बना दिया, धागे से कपड़ा। तो ये कपड़ा बनाना है ये Secondary Sector का काम है। कपड़ा बनाने की जो फैक्ट्री है वो Secondary Sector के अंदर आएगी और ये जो काम करेंगे लोग उनको हम कहेंगे कि Secondary Sector के आदमी हैं। दूसरा, शुगर केन की खेती करना, उगाना, ये प्राइमरी के अंदर आएगा। अब शुगर केन से अगर हम शुगर बनाते हैं तो ये काम Secondary Sector का है कि शुगर केन से, गन्ने से चीनी को बनाना या शुगर केन से गुड़ का बनाना, ये Secondary Sector के अंदर आएगा। जो ये काम करने वाले होंगे उनको Secondary Sector के एम्प्लॉय कहेंगे कि Secondary Sector के अंदर ये काम करते हैं और ये काम Secondary Sector का होगा। अब इसमें जो कि इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ बहुत काम होता है, सारा काम जनरली इंडस्ट्री के अंदर होता है, वहाँ मशीनें लगी होती है, उनके जरिए बनता है, इसीलिए इसका दूसरा नाम इंडस्ट्रियल सेक्टर भी है।
अब टर्शरी में बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि नई वीडियो आए तो आपको पता चल सके, और अपने दोस्तों में शेयर करिए। हम Tertiary Sector की अब बात करते हैं। इसमें क्या होता है, हम सर्विस जनरेट करते हैं। पहले दो सेक्टर में कुछ बनाया जा रहा था, प्राइमरी में नेचर बना के देती थी, सेकेंडरी में नेचर जो बना कर दिया है सामान उसको हमने कुछ और बना दिया। लेकिन टर्शरी में कुछ बनाना नहीं होता, बल्कि सर्विस देना होता है, सेवा करना होता है एक तरह की। जैसे एक बंदा है, उसकी शुगर की फैक्ट्री है, उसको चीनी बनाना है, और एक आदमी है जिसका गन्ने की खेती करता है। अब शुगर बनाने वाले को शुगर केन की जरूरत पड़ेगी, गन्ना मिले तभी चीनी बनाओ। तो गन्ने की खेती करने वाले से कांटेक्ट कैसे करेगा? मोबाइल के जरिए या ईमेल भेजेगा किसी जरिए। तो कम्युनिकेशन, तो कम्युनिकेशन से जुड़ा हुआ जो काम है वो Tertiary Sector के अंदर आएगा। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी भी कंपनी का ऑपरेटर का सिम यूज करते होगे, जियो, एयरटेल, आइडिया जो भी, तो वहाँ जो लोग काम कर रहे हैं वो कुछ बना नहीं रहे हैं, बल्कि वो सेवा दे रहे हैं। आपको किसी से बात करना है तो आप फोन मिलाते हो, वहाँ तक दूसरे से बात कर ले रहे हो। तो ये जो आपको सर्विस प्रोवाइड की जा रही है कि एक जगह बैठकर दूसरी जगह बात कर ले रहे हो, ये काम करने वाले, इसके पीछे जो सिस्टम चलाने वाले लोग हैं, कोई टावर लगा रहा है, कोई कम्युनिकेशन सिस्टम को देख रहा है, कोई कस्टमर केयर की तरह आपकी सेवा कर रहा है, तो ये टर्शरी के अंदर आएगा। दूसरा, अगर सामान है एक जगह दूसरी जगह पहुंचाना पड़ेगा, फॉर एग्जाम्पल शुगर केन है, उसको शुगर मिल तक पहुंचाना पड़ेगा, गन्ने को ले जाकर वहां फैक्ट्री तक पहुंचाना पड़ेगा। उसके लिए आपको ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ेगी, ट्रक के जरिए, या अगर किसी दूसरे कंट्री में है तो जहाज के जरिए या शिप्स के जरिए। तो ये लोग कुछ बना नहीं रहे हैं, ट्रक से पहुंचाना बना नहीं रहे, बल्कि आपको सेवा दे रहे हैं। इसी तरह बैंकिंग हो गई, आपको खेती करना है, आपको फैक्ट्री चलाना है, उसके लिए आपको लोन चाहिए होगा तो बैंक आपको पैसा देता है। और भी क्या है, जैसे आपका डॉक्टर हो गया, डॉक्टर कुछ बनाता नहीं बल्कि आपकी सेवा करता है, सर्विस देता है। पुलिसमैन हो गया, ये भी कुछ नहीं बनाता, ये आपकी सर्विस देता है। टीचर हो गया, ये भी एक सर्विस है, कुछ बनाया नहीं जा रहा है। तो चूंकि यहाँ पर कुछ बनाया नहीं जाता, सर्विस दी जाती है, इसीलिए इसका नाम सर्विस सेक्टर है। ओके, तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। Thank you.